दोस्तों रविवार को मौझ मस्ती का दिन माना जाता है क्योंकि रविवार के दिन छुट्टी होती है लेकिन ऐसा नहीं है कि दुनिया के सारे देशों में रविवार का अवकाश मनाया जाता है लेकिन अधिक तक देश रविवार का अवकाश मनाते हैं पर क्या आपने कभी सोचा है कि ऐसी क्या बात है कि रविवार के दिन ही छुट्टी मनाई जाती है और किसी दिन नहीं अगर नहीं तो आईये जानते हैं ऐसा खिम तरसल आधिकारिक रूप से 10 जून 1890 को रविवार को छुट्टी के रूप में स्विकार किया गया था अगरेजी हुकूमत के समय मिल मजदूरों को सप्ताह में 7 दिन काम करना पता था तो मज्दूरों के नेटा नारायन मीखाजी लोखंडे ने मज्दूरों के लिए सपताह में एक दिन शुक्ति की मान की शुरुआत में अंगरेजों ने इस प्रस्ताव को मानने से इंकार कर दिया और साथ साल लडाई के बाद अंग्रेजी हुकूमत मजदूरों को हफते में एक दिन छुटी देने को राजी हो गई। और साथ ही दुपहर को आधे घंटे की भूजन करने की छुटी भी मिल गई क्योंकि सप्ताह का आखिरी दिन रविवार होता है। और साथ ही रविवार इसाईयों के लिए गिरिजागर जाकर प्रार्थना करने का दिन होता है। इसलिए रविवार के दिन को छुटी का दिन माना गया यही कारण है कि रविवार के दिन छुटी मनाई जाती है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो हमारा होसला बढ़ाने के लिए चेनल को सब्सक्राइब करें वीडियो लाइक वा कमेंट करना न भूले.